नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 6 अप्रैल के बाद इस राशि के घर पधारेंगी महालक्ष्मी। जी हाँ दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 6 अप्रैल के बाद माता लक्ष्मी कुछ राशि वाले जातकों के ऊपर बेहद ही प्रसन्न हो चुकी हैं और इन्हें कुबेर का खजाना लुटाने वाली हैं। जी हाँ दोस्तों, माता लक्ष्मी जी इन राशि वाले जातकों के ऊपर बेहद ही प्रसन्न हो चुकी हैं। अब इनके जीवन में एक नई कामयाबी इनको प्राप्त होने वाली है। आपने तो एक बात सुनी ही होगी दोस्तों कि देने वाला जब भी देता देता छप्पड़ फाड़ के। जी हाँ दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों कि 6 अप्रैल से देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन होने जा रहा है और इस राशि परिवर्तन के चलते एक विशेष रूप से धन योग और राजयोग का निर्माण होने जा रहा है, जिसके चलते माता लक्ष्मी जी कुछ ऐसी राशियां हैं जिनके ऊपर माता लक्ष्मी जी विशेष कृपा दृष्टि बरसाने वाली हैं। दोस्तों बता दें कि 6 अप्रैल के बाद से इस महाशुभ संयोग और इस महा राशि परिवर्तन के चलते कई प्रकार के धनयोग और राजयोग का निर्माण होने जा रहा है। 6 अप्रैल से माता लक्ष्मी जी इस राजयोग के कारण कुछ राशि वाले जातकों के ऊपर बेहद ही प्रसन्न हो चुकी हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों कि 6 अप्रैल से देवगुरु बृहस्पति का यह राशि परिवर्तन इन राशि वाले जातकों के लिए एक नई सौगात लेकर आया है। जी हाँ दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति एक साल में एक ही बार राशि परिवर्तन करते हैं और इस साल का सबसे बड़ा राशि परिवर्तन देवगुरु बृहस्पति का 6 अप्रैल से होने जा रहा है, जिसकी वजह से कुछ राशि वाले जातकों की किस्मत अब माता लक्ष्मी जी चमकाने वाली है। इतने बड़े राजयोग और धनयोग का निर्माण होने के चलते और कुछ दुर्लभ शुभ संयोग बनने के चलते माता लक्ष्मी जी इन राशियों की अब सोई हुई किस्मत को जगाने वाली हैं। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि माता लक्ष्मी जी विशेष रूप से बहुत ही ज्यादा प्रसन्न हो चुकी हैं। माता लक्ष्मी जी के प्रसन्न होने से इन तमाम इनकी जो समस्याएं थी इन राशि वाले जातकों की, अब वो दूर होने वाली हैं और इनके जीवन में एक अपार खुशियां अब इनको प्राप्त होने वाली है और इन राशि वाले जातकों के ऊपर सकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह परिवर्तन बहुत ही ज्यादा बेहतर रहने वाला है। यह गुरु का राशि परिवर्तन मंगलवार के दिन होने की वजह से और भी बेहतर बन जा रहा है, क्योंकि मंगलवार के दिन इस गुरु यानी बृहस्पति के राशि परिवर्तन के चलते कई तरह के शुभ और राजयोग का निर्माण हो जा, होने जा रहा है, जिसके कारण माता लक्ष्मी जी कुछ राशि वाले जातकों के ऊपर विशेष प्रसन्न हो चुकी हैं। साथ ही साथ आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों कि माता लक्ष्मी जी अब इनके सारे अधूरे काम पूरे करने वाली हैं। इतने बड़े संयोग और विशेष महाशुभ संयोग बनने के कारण कुछ राशि वाले जातकों के लिए बेहद ही ज्यादा खास रहने वाला है। इनके ऊपर अब सभी समस्याएं और इनकी जो विपत्तियां थी, अब जो परेशानियां थी, जो कष्ट थे, अब वह माता लक्ष्मी जी की कृपा से जल्द ही समाप्त होने वाले हैं।
इसके साथ ही साथ धन से जुड़े, पैसों से जुड़े कोई भी समस्या इन राशि वाले जातकों के लिए अभी तक ये झेल रहे थे तो अब आपको बता दें कि माता लक्ष्मी जी से की कृपा से अब इन राशि वाले जातकों की के लिए पैसे से जुड़े आर्थिक संबंधी सभी परेशानियाँ माता लक्ष्मी जी तुरंत दूर करने वाली हैं। दोस्तों, हो सकता है इनमें से एक राशि आपकी भी हो सकती है, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखें। आज इस वीडियो में हम आपको उन्हीं राशियों के बारे में बताने वाले हैं जो जिनके ऊपर माता लक्ष्मी जी 6 अप्रैल के बाद से बेहतर प्रसन्न हो चुकी हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि आखिर ये राशियाँ कौन-कौन सी है और इन्हें क्या-क्या लाभ होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बता दें कि जो सबसे पहली और खुशनसीब राशि है दोस्तों, वो है यहाँ पर कर्क राशि। बताना चाहेंगे कर्क राशि वाले जातकों की आप लोगों के भाग्य में अब माता लक्ष्मी जी इजाफा करने वाली हैं। इन राशि वाले जातकों के लिए सबसे यानी कि ज़्यादा लकी रहने वाले हैं और इनके सारे अधूरे काम अब पूरे होने वाले हैं। अचानक से नया बदलाव देखने को मिलेगा। कर्क राशि के जातकों के ऊपर माता लक्ष्मी जी 6 अप्रैल के बाद बेहद ही प्रसन्न हो चुकी हैं। इसमें जो भी निर्णय लेंगे वो निर्णय आपका सर्वमान्य होगा। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, रुतबा बढ़ेगा। लोन के लिए आवेदन दिए तो लोन आपका मंजूर होता हुआ दिखाई देगा। आपके द्वारा लिया गया निर्णय बहुत ही कामयाबी से भरा रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, अगली जो राशि आती है दोस्तों वो है यहाँ पर कर, कर ए, मकर राशि। मकर राशि के जातकों के लिए बता दें कि 6 अप्रैल के बाद माता लक्ष्मी जी के कदम आपके घर में पड़ने वाले हैं और माता लक्ष्मी जी के कदम पड़ते ही आपकी सोई हुई किस्मत अब जगने वाली है और आपके बंद किस्मत के ता यानी ताले अब खुलने वाले हैं। बंद किस्मत के दरवाजे खुलने से आपके लिए यानी बहुत ही ज़्यादा कामयाबी से भरा रहने वाला है। जल्द सफलताएँ आपको मिलेंगी, चाहे बिजनेस व्यापार में मिले या आपके करियर में मिले, आपके लिए बहुत ही अच्छे परिणाम माता लक्ष्मी जी की कृपा से मिलने वाली है। छह अप्रैल का जो समय होगा आपके लिए वह राजाओं जैसी सुख सुविधाएँ प्राप्त करने के लिए अवसर प्राप्त होने वाला है। नौकरी पेशा वाले जातक है तो नौकरी में उच्च पद की प्राप्ति हो सकती है। अगली जो राशि आती है दोस्तों वो है कन्या राशि। बताना चाहेंगे कन्या राशि के जातकों की आपके लिए माता लक्ष्मी आपके ऊपर छह अप्रैल के बाद बेहद ही प्रसन्न हो चुकी हैं। अब आपकी सोई हुई किस्मत जगने वाली है। आपके द्वारा लिया गया निर्णय बहुत ही ज़्यादा लाभदायक और फलदायक रहेगा। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। स्टूडेंट के लिए कामयाबी से भरा रहने वाला है। किसी प्रतियोगी परीक्षा एग्जाम की तैयारी में जुटे हुए हैं या देना चाहते हैं या देकर आए हैं तो आपको सफलताएँ अवश्य मिलेंगे। सेहत में सुधार देखने को मिलेगा। साथ ही आपके पारिवारिक जीवन के लिए बात करें तो बहुत ही अच्छे शुभ परिणाम देखने को मिलेंगे। जो सिंगल जातक है, अविवाहित है, उनके विवाह के रिश्ते तय हो सकते हैं। अगली जो राशि आती है दोस्तों वो है यहाँ पर मीन राशि। बताना चाहेंगे मीन राशि के जातकों की आपके लिए भी बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायक ये समय रहने वाला है। आपके ऊपर माता लक्ष्मी जी बेहद प्रसन्न हो चुकी हैं।
छह अप्रैल का जो समय होगा, वह आपके लिए लाजवाब रहने वाला है। आपके द्वारा कोई भी महत्वपूर्ण फैसला बिज़नेस व्यापार में लिया गया बहुत ही लाभदायक और फलदायक रहेगा। रुका हुआ, फंसा हुआ धन प्राप्त होगा और लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से अच्छा खासा मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं। और आपकी जो धन की आवक होगी, उसमें बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। धन आने से आपका मन काफ़ी ज़्यादा प्रसन्न रहेगा। अगली जो राशि आती है दोस्तों, वो है यहाँ पर तुला राशि। बताना चाहेंगे तुला राशि के जातकों, आपके लिए यह समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आपके लिए समाज में मान सम्मान बढ़ेगा और इसमें सेहत में तो सुधार देखने को मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही आपके सैलरी में वृद्धि के योग बन रहे हैं। साथ ही नौकरी, नई नौकरी लगने की उम्मीद बनी हुई है। उच्च अधिकारियों को सपोर्ट मिलेगा, उनके सहयोग से प्रमोशन के योग भी आपके लिए बनते नज़र नज़र आएँगे। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके घर में बहुत ही अच्छी स्थितियों का निर्माण होगा। ये जो समय होगा, आपके लिए कई तरह के बेहतर लाभ लेकर आने वाला है। जी हाँ दोस्तों अगली जो राशि आती है दोस्तों, वो है कुंभ राशि। बताना चाहेंगे कुंभ राशि के जातकों कि 6 अप्रैल से देवगुरु बृहस्पति आप ही की राशि में परिवर्तन करने जा रहे हैं, जिसके कारण से कई तरह के राजयोग और धनयोग का निर्माण करने के चलते आपके ऊपर माता लक्ष्मी जी बेहद ही प्रसन्न हो चुकी हैं। अब आपका अधूरा काम पूरा होगा, लोन मंजूर होता हुआ दिखाई देगा। आपके प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी। वैवाहिक जीवन में उतार चढ़ाव चला आ रहा था तो वो समाप्त होगा। वैवाहिक जीवन में बहुत ही अच्छे शानदार सुख पलों को महसूस करते नज़र आएँगे। साथ ही आपके जीवन जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे और संतान सुख की बहुत बड़ी खुशखबरी आपको मिलती नज़र आएगी। आपके घर परिवार में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। धर्म कर्म के कार्य होंगे, सभी अधूरे कार्यों को निपटाने की कोशिश करेंगे। ये जो समय रहेगा, इन राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही लाभदायक रहेगा। इन राशि वाले जातकों के ऊपर यानी बेहद प्रसन्न हो चुकी है माता लक्ष्मी और अब इन राशि वाले के, इन राशि वालों के घर अब पधारने वाली हैं माता लक्ष्मी। जी हाँ दोस्तों। तो दोस्तों, कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिए। जय माँ लक्ष्मी।